रामगर्जिले के पत्रातू स्टीम कॉलनी में प्रेम प्रसंग में दुशकर्म का मामला सामने आये हैं जहां एक प्रेमी ने अपनी प्रेमी का के साथ अपने दो दोस्तों के साथ मिलकर दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया पीडित लड़की के बयान के आधार पर प्रात्मी की दर्ज कर पत्रातु पुलिस ने त्वरित कारवाई करते वे दू आरोपी संजरे भोया और अरुन भोया को हरासत में लिया मुख्या आरोपी हर्श दास बढ़का काना पूचरा निवासी फरार है जो से लेकर पुलिस खोचबीन कर रही है पुलिस पीडित लड़की को मेडिकल चार्च के लिए भेग चुकी है और पूचा चल रही है और वाकि अनुसंहान चल रहा है यह सामोई बलतका रहा है कि गटना है हाँ यह अनसंहान चल रहा है इसमें आविदान के अनुसार से उसमें समोई दूस्तर नहीं बताया गया